नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है स्टार स्कूल न्यूज में। दोस्तों बात करने वाला हूं upsssc से आने वाले अगले विज्ञापन के संबंध में, और ये विज्ञापन कब तक जारी होगा और इसमें कुल कितने पद रहने वाले हैं, और दोस्तों कंपटीशन का लेवल इसमें कितना रहेगा और आपको कितना परसेंटाइल की आवश्यकता है इसकी मुख्य परीक्षा में बैठने के लिए। तो भैया सीधा मुद्दे पे आता हूं। देखिए सबसे पहली जानकारी जो है वो है विज्ञापन ये कब तक जारी होगा। देखिए ऐसा है, ये जो भर्ती आपकी है ये होगी uda lda, और इसके अलावा कुछ और पद भी upsssc निकालेगा। ठीक है, uda और lda की जो भर्ती होगी ये होगी upsssc के अंदर, आयोग के अंदर जो वैकेंसीज हैं उनको भरा जाएगा uda lda के पदों के द्वारा। ठीक है, अब इसके अलावा और भी विभाग हैं जिसके लिए upsssc विज्ञापन जारी करेगा। ठीक है ना, तो भैया इसमें करीब मैंने आपको बता रखा है 70 से 80 जो पद होंगे वो तो होंगे upsssc के अंदर uda lda के लिए। ठीक है, और बाकी 30 से 40 पद या 50 भी हो सकते हैं। ठीक है ना, तो कुल मिलाकर जो है ये जो भर्ती आपकी आने वाली है 125 से 130 पदों की आएगी। ठीक है ना, और आपको बता दूं अभी 3-4 दिन पहले इस भर्ती में कुछ और पदों को जोड़ा गया है। ठीक है, देखिए जब ये जानकारी पुरानी मिली थी तो उसके आधार पर खबर ये थी कि 65 से लेकर 80 वैकेंसी इसमें आने वाली हैं, लेकिन इसमें जो है 50 से 60 पदों को और जोड़ा गया है, और ये जो और पद जोड़े गए हैं इसमें कुछ और विभाग के पद भी हैं। ठीक है ना भैया, तो कुल मिलाकर जो है आपकी 125 130 के आसपास इसमें जो है पदों की संख्या अब हो चुकी है, और इसका जो विज्ञापन है वो upsssc इसी महीने में, और उम्मीद ये है कि 25 अप्रैल, 25-26 अप्रैल के आसपास इसका जो विज्ञापन है वो upsssc जारी कर सकता है। ठीक है, अब देखिए सबसे जो महत्वपूर्ण बात है वो है कितना परसेंटाइल चाहिए आपको इसकी मुख्य परीक्षा में बैठने के लिए। देखिए इस बात में कोई शक नहीं है कि इस परीक्षा में कंपटीशन का जो लेवल है वो काफ़ी हाई रहने वाला है। ठीक है, अ, अगर वैकेंसी 125 से 130 आती हैं तो देखिए ऐसा है कम से कम 25 गुना, अगर मैं 130 वैकेंसी मानकर चलता हूं तो 25 गुना छात्रों को इसमें मुख्य परीक्षा के लिए क्वालिफाई कराया जाएगा। ठीक है ना, तो आपके जो बैठते हैं ये आपके बैठेंगे इतने छात्र। ठीक है, ठीक है दोस्तों, तो जो है 3200 के आसपास इसमें छात्रों को upsssc ले सकता है मुख्य परीक्षा के लिए। अब इस बात में देखिए कंपटीशन का जो लेवल रहेगा वो काफ़ी इसमें हाई रह सकता है, और आपके सभी के दिमाग में एक सवाल होगा कि सर हमारा कितने परसेंटाइल पर हमको इस भर्ती में चांस मिल सकता है। ठीक है, तो देखिए भैया ऐसा है, अगर मैं जनरल कैटेगरी की बात करूं, केवल जनरल की बता रहा हूं आपको, तो आपको 99 से ज़्यादा परसेंटाइल इसमें लाना पड़ेगा।
अगर केवल सामान्य कैटेगरी की बात करूं, ठीक है ना, 99 परसेंटाइल से कम वाला छात्र इसकी मुख्य परीक्षा में बिल्कुल भी नहीं बैठ पाएगा। कम्पटीशन लेवल काफ़ी हाई है और हाई इसलिए है कि इसमें सीट्स कम है, ठीक है ना। देखिए ऐसा है कि अगर लेखपाल की जो भर्ती आई थी उसमें पदों की संख्या 8000 के आसपास थी, आठ हज़ार पचासी इसमें पद थे, ठीक है ना। तो अगर हम इसमें गुणा करते हैं 25 से तो 1.5 लाख से ऊपर बैठता है, तो यहाँ थोड़ा कट ऑफ कम हो जाती है। लेकिन 125 से 130 पदों की जो भर्ती आती है उसमें आप 25 से गुणा करते हो तो 3200 के आसपास इसमें जो है छात्रों को लिया जाएगा। और इस स्थिति में 99 से कम परसेंटाइल का कोई मतलब ही नहीं बनता है, ठीक है। इतना परसेंटाइल सामान्य कैटेगरी के लिए चाहिए। और आपको बता दूं इससे ऊपर भी हो सकता है, हो सकता है कि भैया 99.5 तक चला जाए या 99.70 तक चला जाए, ठीक है ना। मतलब पॉइंट के स-, 4-5 डिजिट तक इसमें कट ऑफ हो सकती है। तो ये जनरल कैटेगरी, अ, जो सामान्य जाति के लोग हैं उनके लिए जो है ये कट ऑफ रह सकता है। और बाकी जो है ओबीसी एससी एसटी का कट ऑफ जो रहेगा ये पॉइंट में ही गिरेगा, ठीक है ना। हो सकता है किसी का एक नंबर गिर जाए, बाकी पॉइंट के बाद तक काफ़ी इसमें नंबर है, ठीक है। आपने देखा भी होगा कि किसी के नंबर 99.86753 है, तो पॉइंट के 4-5 अंकों तक इसमें नंबर हैं। तो हो सकता है कि ओबीसी का पॉइंट में ही गिरे, एससी का एक नंबर गिर जाए, ये पॉसिबल है, ठीक है ना। तो भैया 25-26 अप्रैल तक आपका विज्ञापन जो जारी कर दिया जाएगा। तो बहुत बढ़िया नौकरी है, आयोग के अंदर आपको काम करने का मौका मिलेगा और आयोग के अलावा और विभाग के भी इसमें पद हैं, ठीक है भैया। तो जिनका हाई परसेंटाइल है उनके लिए बहुत धांसू मौका है और यूपी ट्रिपल एस सी जो है सबसे पहले इसी का विज्ञापन जारी कर रहा है अब, ठीक है। तो भैया ये खबर हो गई यूपी ट्रिपल एस सी से आने वाले विज्ञापन को लेकर और किसी भर्ती को लेकर या परिणाम को लेकर या किसी और भर्ती के ऑफिशियल नोटिस को लेकर जो भी जानकारी मुझे मिलेगी वो आपको सबसे पहले एकदम ऑथेंटिक जानकारी मेरे चैनल पर दे दी जाएगी। दोस्तों यही न्यूज़ थी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक कर सकते हैं और अपने काम की ऐसी और वीडियोस पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।